Cryptocurrency को लेकर दुनिया भर में बढ़ी अनिश्चितता की वजह से इस हफ्ते अधिकतर क्रिप्टो करेंसी पर एक बार फिर से दबाव देखा जा रहा है। मंगलवार को सभी प्रमुख क्रिप्टो करेंसी की कीमतों में गिरावट देखने को मिली। बिटकॉइन का भाव तीन फीसद टूट गया, ethereum चार फीसद की गिरावट, डोजी कॉइन जो सब तीसरी सबसे प्रमुख मुद्रा मानी जाती है उसमें ग्यारह फीसद की भारी गिरावट देखने को मिली। सर, अचानक ये जिन क्यों जग उठा?
क्रिप्टो करेंसी बाजार में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। हालांकि थोड़ा बहुत स्थिरता आई थी, लेकिन अब एक बड़ा एक्सचेंज जो एफटीएक्स है उसमें क्राइसिस हुई। ये माना गया कि वो एक्सचेंज ऑलमोस्ट डिफ़ॉल्ट होने की स्थिति में पहुंच जाएगा। आ, आ, इसके फिन एफ टी एक्स एक्सचेंज के बारे में जो सूचनाएं बाहर आई उसे पता चला कि आ, कि करीब करीब छः बिलियन डॉलर के आसपास का विड्रॉल एफ टी एक्स से हो चुका है। अभी एफ टी एक्स को उबारने की कोशिशें चल रही हैं। एक तो वैसे भी पूरे बाजार में क्रिप्टो को लेकर रेगुलेटरी सेंटिमेंट या नियमों और कानूनों की परिस्थिति अच्छी नहीं थी, ऊपर से कंसिस्टेंटली डिफ़ॉल्ट होने वाले एक्सचेंज की, लगातार डिफ़ॉल्ट होने वाले एक्सचेंज की संख्या बढ़ रही है और यही बड़ी वजह में दिखाई देती है कि क्रिप्टो बाजार में चीज़ें स्थिर नहीं हो पा रही हैं। दूसरी तरफ दुनिया के बहुत सारे देशों में क्रिप्टो पर क्रैकडाउन और जांच पड़ताल और रेगुलेटरी सख्ती भी चल रही है।